Hi everyone, welcome on my YouTube channel Kalakari artist. So आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि है बाकी गुफाएँ। तो इनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं हमारे, उनको आज हम सॉल्व करेंगे। जो बाकी गुफा है वो मोस्टली जितने भी हमारे ड्राइंग से रिलेटेड एग्जाम्स होते हैं उनमें क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो इसमें देख लेते हैं क्वेश्चंस हमारे कौन कौन से इम्पॉर्टेंट रहेंगे। जैसे कि पहले ही क्वेश्चन दिया हुआ है कि बाकी गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं, तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में ये गुफाएं स्थित हैं। और बाकी गुफाएं जो हैं वो मध्य प्रदेश के किस जनपद में स्थित है, तो धार जनपद में बाकी गुफाएं स्थित हैं। और जो बाकी गुफा रही है उसकी खोज का सर्वप्रथम जो श्रेय जाता है वो डेंजरफील्ड को जाता है। और इन्होंने 1818 ईस्वी में बाकी गुफाओं की खोज की हुई थी। ये चित्र देख लीजिए, जो कि गायिकाएं नामक जो चित्र है ये बाकी गुफा में स्थित है, जो कि गुफा संख्या चार में पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि बाघ की गुफाओं को जाना जाता है, तो किस लिए, किस नाम से और भी जाना जाता है, पंच पांडव के नाम से जाना जाता है। और जो बाघ की गुफा के जो चित्र रहे हैं वो किस शैली का प्रभाव रहा है उन पर, तो अजंता की जो शैलियाँ रही हैं मोस्टली उनका ही बाकी गुफाओं के ऊपर चित्र को, चित्रों का प्रभाव रहा है। अगला दिया हुआ है कि बाकी गुफाएं अजंता की किन गुफाओं के समकालीन रही हैं। समकालीन का मतलब किस जो समय रहा है दोनों का समान रहा है। तो कौन कौन सी थी, गुफा संख्या एक और दो। अगला देख लेते हैं, दिया हुआ है कि बाघ की गुफाओं में कितनी टोटल गुफाएं हैं, तो टोटल यहाँ पर नौ गुफाएं हो जाती हैं और जो कि सभी की सभी बिहार गुफाएं हैं। अगला दिया हुआ है कि बाघ की गुफाएं जो थी उनमें से पहली गुफा जो रही है उसका क्षेत्रफल कितना रहा है, तो तेईस इंटू चौदह फीट जो रही है वो बाघ की पहली गुफा की लंबाई चौड़ाई रही है। अगला दिया हुआ है कि गायिकाएं चित्र बाघ की गुफा किस संख्या में प्राप्त हुआ है, तो राइट आंसर है आपका गुफा संख्या चा, चार में। अगला क्वेश्चन है कि बाघ की गुफा चित्रों में उपयोग की जाने वाली तकनीक कौन सी थी, तो यहाँ पे राइट आंसर है आपका टेम्परा। टेम्परा होता था जिसमें कि ग्लू रंग को अभी प्रयोग किया जाता था यहाँ पर मोस्टली। अब अगला देख लेते हैं क्वेश्चन, इसमें देख लेते हैं दिया हुआ है कि बाघ की गुफा के भित्ति चित्रों को बनाने में जो तकनीक थी वो कौन सी प्रयोग की गई थी यहाँ पर, तो थी ग्लू रंग। ग्लू रंग जैसे कि गोंद मिश्रित रंग जिसे कहा जाता है, उस तकनीक का यहाँ पर प्रमुखता से प्रयोग किया गया है। अगला दिया हुआ है कि सित्तनवासल बाग और माता चेनरी जो रही है किस लिए प्रसिद्ध रही है, तो मोस्टली ये भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध रही है। अगला दिया हुआ है कि असित कुमार हालदार और नंदलाल बोस ने बाघ के गुफा के चित्रों की प्रतिलिपियां कब तैयार की थी, तो कब हुई थी, 1921 ईस्वी में इन्होंने तैयार की थी असित कुमार हालदार और नंदलाल बसु ने।
अगला देख लेते हैं, दिया हुआ है कि बाघ की गुफाएं जो थी वो किस काल में तैयार हुई थी? तो राइट आंसर है आपका गुप्त काल में। अगला क्वेश्चन आप देख लेते हैं, दिया हुआ है कि कलात्मक सौंदर्य की सृष्टि से अजंता की अपेक्षा श्रेष्ठ रही है। तो अजंता की अपेक्षा कौन सी गुफा श्रेष्ठ रही है? बाघ की गुफा। अगला देख लेते हैं, इसमें दिया हुआ है कि दो शोकाकुल नारी का चित्र बाघ की किस गुफा में, गुफा मंदिर से प्राप्त हुआ है? तो यहाँ पे सही है आपका कि गुफा संख्या चार से यहाँ पर चित्र प्राप्त हुआ है। अगला दिया हुआ है कि बाघ की गुफाओं का प्राचीन नाम क्या रहा है? तो राइट आंसर है आपका कलायन, जो कि बाकी गुफाओं का प्राचीन नाम रहा है। अगला है कि बाघ की गुफाएं किस धर्म से संबंधित रही हैं? अभी मैंने आपको बताया था कि सारी सारी बिहार गुफाएं थी और यहाँ पे धर्म पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बौद्ध धर्म की महायान शाखा से भी रही है। अगला दिया हुआ है कि बाघ की गुफाओं का समय क्या रहा है? तो राइट आंसर है आपका चौथी व पाँचवीं सदी रहा है। अगला देख लेते हैं, दिया हुआ है कि बाघ की गुफा की प्रतिलिपियाँ कहाँ पर सुरक्षित है? तो इसमें जो सही आंसर है आपका ग्वालियर के दुर्ग के गुर्जरी महल में ये सुरक्षित है। अगला दिया हुआ है कि बाघ की गुफा में रंग महल किस नंबर की गुफा रही है? तो राइट आंसर है आपका चौथे नंबर की गुफा रंग महल के नाम से जानी जाती है। और बाघ में टोटल कितनी गुफाएं थी? नौ नंबर तक की। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि बाघ की जो गुफाएं रही हैं वो मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है और ये विंध्य पर्वत के दक्षिणी ढलान पर स्थित है। और ये आपकी जो गुफा रही है बाघ की गुफा, वो इंदौर और बड़ोदरा के बीच में बाघिनी नदी के किनारे पर रही है। इन गुफाओं का संबंध जो रहा है वो बौद्ध धर्म से रहा है और यहाँ पर अनेक बौद्ध मठ और मंदिर देखे जा सकते हैं। इन गुफाओं में चैत्य हॉल में स्तूप है और रहने की कोठरी भी बनी हुई है, जहाँ पर बौद्ध भिक्षु रहा करते थे। नेक्स्ट पॉइंट जैसे कि दिया हुआ है कि कुछ इतिहासकार हैं वो उसको चौथी से पाँचवीं सदी के बीच का निर्मित मानते हैं। और यहाँ की जो गुफा रही है वो अजंता और एलोरा गुफाओं की तर्ज पर ही बनी हुई थी। ये जो बाघ की गुफा थी, इन गुफाओं में बनी हुई प्राचीन चित्रकारी मनुष्य को आश्चर्य में डाल देती है। और यह इस गुफा की खोज अभी आपको बताई था मैंने कि अठारह सौ अठारह ईस्वी में डेंजरफील्ड ने की हुई थी इसकी खोज, जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। और ये जो गुफा है ये बागिनी नदी के किनारे पर स्थित है। अब यहाँ पर हम गुफा चित्र संख्या जो रही है और उनके बारे में जान लेते हैं। तो दिया हुआ है कि बाकी गुफाओं में संख्या नौ रही है, बाकी गुफाओं की संख्या नौ रही है, किंतु सात गुफाओं के चित्र ही पूर्ण रूप से नष्ट हो चुके हैं। गुफा संख्या चार और पाँच में ही कुछ चित्र शेष बचे रह गए हैं।
तो पहली गुफा का नाम ग्रह, दूसरी का पंच पांडु, तीसरी का हाथ हाथी खाना और चौथी का रंग महल नाम था। और पांचवी को जो गुफा रही है उसका पाठशाला, और छठी और सातवीं और आठवीं और नौवीं जो पूर्णतः अवरुद्ध होने से यहाँ पर इनका नाम सामने नहीं आ पाया है। तो पहली जो गुफा रही है, पहली गुफा जो रही है ग्रह गुफा, बौद्ध भिक्षुओं के निवास हेतु बनी हुई लगती है यहाँ पर। दूसरी गुफा जो है पांडवों की गुफा कहलाती है। ये गुफा किसी समय में संपूर्ण चित्रित थी। देख रेख के अभाव में प्रायः सभी चित्र कालकलवित हो चुके हैं यहाँ के। और तीसरी जो गुफा रही है हाथी खाना, यहाँ के कुछ ही अवशेष अब प्राप्त होते हैं। और चौथे नंबर की जो गुफा रही है रंग महल, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट गुफा है जिसका नाम है रंग महल। ये चैत्य गुफा रही है। चित्र छठी शताब्दी में बने हुए यहाँ के लगते हैं। इस गुफा के बाहर बरामदे में 45 फीट लंबा और 6 फीट चौड़ा एक चित्र भी बना हुआ है, जो कि इसमें चित्र उपलब्ध हुए हैं। गुफा के बारे में जितना भी इम्पोर्टेंट था उनको हमने देख लिया हुआ है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.